हेलो फ्रेंड्स, मितूस कीचन में आप सभी का स्वागत है जैसा कि मैंने आपको अपनी पहली वीडियो में कहा था मैं आपको अपनी सिरीज में बताने वाली हूँ बिना गैस जलाए कि किस तरीके से आप कितनी असानी से बहुत ही कम समय में, बहुत कम समानों में मुदग को बना सकते हैं तो आज मैं आपको ये दूसरे तरीके का मुदग बनाना बता रही हूँ जिसे बनाना उतना ही असान है जितना के पहले मुदग को बनाना असान था और अगर आपने मेरी पहले मोदक बनाने वाली रेसिपी नहीं देखी है, तो आप मेरे चैनल पर उस रेसिपी को देख सकते हैं, बहुत असान तरीके से मैं आपको इन गनपती पे मोदक बनाने की रेसिपी बता रही हूँ, उमीद है आप सभी को ये रेसिपी ज़रूर पसं करेंगे उसके लिए यहां मैंने यह आदा कप रोस्टेट पीनट्स लिये हैं मुफली के दाने है और यह रोस्ट किये हुए है यह मार्केट में आपको इसली एविलेवल है आप बजार से बहुत ही असानी से खरीज सकते हैं हर सुपर मार्केट में आपको यह मिल जाएंगे लेकिन अगर आपको बजार से नहीं मिलते हैं तो आप इसके लिए घर पे जो हमारे पास सिंपल मुफली के दाने होते हैं उन्हें आप रोस्ट कर लीजिए ड्राय रोस्ट कर लीजिए किसी भी पैन में और फिर उन्हें थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए और उसके बाद छिल्का उतार लीजिए तो आपको ये रोस्टेट पीनट्स ले जाएंगे आपको बजार से नहीं लाने की ज़ुरत नहीं पड़ेगी लेकिन यहां मैंने ये बजार से लिये हैं तो इस तरीके से रोस्टेट पीनट्स ले ले और यहां मैंने आधा कप कद्दुकस किया हम गुर से और पीनट्स से बहुत ही टेस्टी मोदग बनाने वाले हैं तो इसमें हमें कुछ भी नहीं करना है बस एक मिक्सी का जाल लेंगे और उसमें ये पीनट्स डाल देंगे और पीनट्स को डाल के एक बार ग्राइन कर लेंगे तो मैं इसको धकर लगा देती हूँ औ जबिसा wacky तबिसा हैं और जाने मिक्षी कर लिया एक better था यह सकते हो इसे मिक्षी में ग्रॉडर मुफी दानों थाय अपिश्च कमें दॉसरे अटाम करना है जो इसमें दॉसरे च्राइफ यह नएक और देनगे । और इसे एक बार ग्राइन कर लेंगे वैसे तो मैंने गुर को कदुकस से ग्रेट कर लिया था लेकिन मैं इसे एक बार इसमें डाल के मिक्स कर लोगी ताकि मुफली के दाने इसमें अच्छे से मिक्स हो सके तो अब हम इसे मिक्सी में ग्राइन कर लेंगे इस तरीके से हलका सा चला लेने से गुड़ थोड़ा सॉफ्ट हो जाता है तो इसलिए थोड़ा सा हम इसे चला लेंगे और गुड़ की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कमिया जादा कर सकते हैं अगर आपको थोड़ा जादा मिठा खाना पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा जादा गुड़ा एड़ कर सकते है अब दोनों चीजों को हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसका भी एक पेस्ट बना लेंगे अच्छा सा इस तरीके से बहुत ही बढ़िया मोदग बन कर त्यार होंगे कोई भी नहीं बता पाएगा कि यह मोदग आपने इतनी असान तरीके से बनाए है सभी चीजों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है तो हम इससे मोदग बनाना शुरू करते है यह मैंने मोदग बनाने का साचा ले लिया है और इसमें हम ये पेस्ट इसमें हम ये पेस्ट इस तरीके से डालेंगे और अच्छे से दबा लेंगे आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें इसमें ये पेस्ट को भरना है और अच्छे से दबाना है ताकि मोदक इसे बहुत ही अच्छी आए आप इसे हाथ से भी बना सकते है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप हाथ से भी मोदक बना सकते हैं तो अब हम इसे खोल के चेक कर लेते हैं यह देख सकते हैं कितना अच्छा मोदक बना है कितनी बढ़या शेप आई है मोदक की बहुत ही बढ़या मोदक बन कर त्यार हुआ है तो इसे हम प्लेट पे निकाल लेंगे एक मोदक मैं आपको हाथ से भी बना के दिखा देती हूँ इस तरीके से आपको हाथ से इसे दबाना है और इसे गोल करना है हलका सा अब हम इसे हाथ से शेफ देंगे मोदक की इस तरीके से उंगली और अगुठे की साहता से इसे उपर उठाएंगे और इसे मोदक की शेप दे देंगे इसके भी मोदक इतने टेस्टी लगते हैं खाने में कि कोई भी यकीन नहीं कर पाएगा कि यह मोदक आपने इतनी जल्दी इतनी असानी से वो भी सिर्फ दो चीजों से बनाए है यह दिखिए इस तरीके से मोदक की शेप दे दी मैने से और अब हम इसे फॉक की साहता से इसी अ दुछाया बना देंगे अब देखिए आप देख सकते हैं कितना अच्छा मोदक बन गया है हमारा यह वह बेना सांचे के कितना बढ़या मोदक बना है इसे भी आम प्लेट पे अपने तरीके से हम सारे मोदक बनाकर हैं कि त्यें एक तर आ पर पर्फेक्त हमारा गोड़ गुड़ और मुफली के दानों का बिल्कुत परफेक्ट रेशो है, अगर आप चाहें तो इसमें ड्राइफ फूट्स भी एड़ कर सकते हैं, ड्राइफ फूट्स को भी इसी तरीके से आप पीस लीजिए और फिर गुड़ के साथ एड़ कर दीजिए, कितना अच्छा मोदग बनकर त्यार हुआ है, यह देखिये, बहुत अच्छा मोदग बन रहे हैं, तो इसी तरीके से हम सारे मोदग बना कर त्यार कर लेंगे। यह देखिए। मैंने सभी मोदग बनाकर त्यार क्रिख नेशतिया हैं, सुने देख्णते हैं, इतनी कि मानोग सबाती नीच कहती हैं तो उमीद है आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आई है तो इसे जादा से जादा लाइक करें अपने फैमिली और फ्रेंड्स में रेसिपी को शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताए कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी और अ अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब करें और घंटी की बटन को दबाना ना भूलें धन्यवाद